वाड़ी पुलिस स्टेशन के पुलिस हवलदार दिनेश तांदुलकर ने की अब तक 110 से ज्यादा लापता मिसिंग की सफल जांच, बखूबी से करते इन्वेस्टिगेशन। इस चैलेंज को स्वीकार कर वाड़ी थाने के पुलिस हवलदार दिनेश तांदुलकर ने करीब एक साल में 117 में से 110 मिसिंग केसेस को सफलतापूर्वक ढूंढ निकाला है, जिसके कारण उनकी सराहना हो रही है। शिकायतकर्ता भी हवलदार से बड़े खुश हैं। अपने ही परिवार का सदस्य गुमशुदा हुआ है, ऐसा समझकर दिनेश तांदुलकर ने काम किया है। मिसिंग लापता गुमशुदा क्या होती है, इसका मतलब क्या है, शिकायत कहाँ पर होती है, क्या थाने में देते हैं, पुलिस विभाग के लोग क्या करते हैं और क्या उपाय हो सकता है, इसे कहाँ ढूंढेंगे, ऐसे एक नहीं कई सवाल खड़े होते हैं। पुलिस विभाग में हर तरह की जांच की जाती है, लेकिन यह एक अलग तरह की जांच है। परिवार रिश्तों के लोग शिकायतकर्ता होते हैं। लड़का लड़की, महिला पुरुष, बुजुर्ग व्यक्ति, महिला या छोटे बच्चे बच्चियां लापता गुमशुदा में शामिल होते हैं। माता पिता से परेशानी, पति पत्नी के विवाद, प्रेम संबंध, कर्ज या कुछ दिनों की मौज मस्ती जैसे कई कारणों से गुमशुदा लोग थाने आते हैं। इनमें गुमशुदा महिलाएं बिना किसी को बताए किसी कारणवश घर से चली जाती है और कभी-कभी मोबाइल ले जाते हैं या नहीं। फिर ऐसे हालात में पुलिस काम शुरू करती है। सबसे पहले वो उनके घर जाती है, घर के सभी सदस्य लोगों से बात करते हैं, अपने आसपास के लोगों से मिलते हैं, अपने दोस्तों और दूर के रिश्तेदारों से संपर्क करते हैं, कॉलेज जाते हैं, स्कूल ड्यूटी की जगह जाते हैं, अगर नशा करने वाला है तो ऐसी भी जगहों पर भी जाते हैं। आखिरी लोकेशन, आखिरी बातचीत, WhatsApp, Facebook, Instagram chatting recording सहित मोबाइल नंबर के सभी कोणों का पता लगाते हैं, फोटो और अन्य सभी चीज़ों का पता लगाते हैं, उसकी पसंद नापसंद देखते हैं, आदतें देखें, CCTV footage, CDR, SGR scan करें, सब कुछ जांचें। सभी शहरों में थाने से लेकर थाने तक संदेश गुमशुदा पुलिस व्हाट्सएप ग्रुप पर जानकारी और विवरण दे अखबार, टीवी चैनल्स भी इनाम की घोषणा करते हैं। इस संदर्भ में हमारे संवाददाता ने पुलिस हवलदार दिनेश तांदुलकर से बात की और जाना कि मिसिंग की कार्रवाई कैसे करते हैं। तो मेजर का कहना है कि कई मामलों में लोग सच्चाई को छुपाते हैं, रिश्ते और शर्म के बीच की दूरी के कारण सच्चाई छुपाते हैं। वह राज्य या जिले के बाहर या कहीं छिपा हुआ है, परिवार की आर्थिक स्थिति नाजुक है या कभी-कभी अस्तित्वहीन होती है। ऐसे में मेजर तांदुलकर का कहना है कि पुलिस विभाग आर्थिक रूप से मदद करता है, कभी पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ अधिकारी मदद करते हैं, कभी-कभी सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में कुछ सामाजिक कार्यकर्ता मदद करते हैं और बेशक मैं खुद 100% मदद करता हूँ, क्योंकि मैं लोगों की आंखों में आंसू नहीं देख सकता। लापता से मिलने परिवार की तड़प मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। पुलिस दादा एक बार ज़रूर पधारें, आपके बच्चे खुश हो जाएंगे, आपको हमारा आशीर्वाद मिलेगा, प्लीज़ सर प्लीज़। ऐसी विनती और स्थिति देखकर पुलिस वाला बेबस और भावुक हो जाता है और चिंतित हो जाता है और कमर कसकर काम करने लगता है। फिर कहाँ पुणे, मुंबई, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या राज्य के बाहर जाता है। वह लापता व्यक्ति की तलाश में घंटों रात बिताता है और जब परिवार के सदस्य और लापता व्यक्ति मिलते हैं तो वह दृश्य देखकर चौंक जाता है। भले ही वह एक पुलिसकर्मी है, लेकिन वह खुशी है उनके चेहरे पर नजर आ रहा है। साफ है कि इससे बड़ा काम में कोई मेडल नहीं होता है। लड़कियां और लड़के जब माँ बाप या पति पत्नी से मिलते हैं तो कभी जबरदस्ती से, कभी प्यार से, कभी नाराजगी से खुश होते हैं, तब सब कुछ शांत हो जाता है। पुलिस विभाग के बाकी थानों में पुलिस लापता, गुमशुदा, मिसिंग की शिकायत पर पुलिस कितना गंभीर होते हैं यह तो पता नहीं, लेकिन वाड़ी पुलिस स्टेशन के एससी दिनेश तांदुलकर ने मिसिंग का काम बखूबी से निभाया है। यह तो उनके सौ से ज्यादा मिसिंग केसेस ढूंढ निकलने से ही पता चल रहा है। तांदुलकर का कहना है कि मैं सभी घटनाओं का सावधानी पूर्वक अध्ययन करता हूं और सभी लापता व्यक्तियों और उनके परिवार के सदस्यों के साथ बैठकर उनकी काउंसलिंग करता हूं। अपने फायदे, नुकसान, रिश्ते और उन्हें भी शामिल करते हैं। परिवार को कैसे पाले ये कोशिश बहुत करते हैं कि परिवार बिखर न जाए और टूट न जाए, दूरियां खत्म ना हो। कई बार सफलता मिलती है, कई बार स्वाद चखना पड़ता है। असफलता ऐसे कड़वे अनुभव होते हैं कि किसी का मन हिल जाता है। फिर अपने घर में पत्नी के साथ मिलकर अच्छा करने के बाद गहरी सांस लेता हूं और नए काम में लग जाता हूं। यह कहते कहते उनकी आंखों में आंसू आ गए और हम असमंजस में थे कि उनसे क्या पूछे, लेकिन जब उनसे पूछा गया कि इस बारे में आपके वरिष्ठ अधिकारी क्या कर रहे हैं तो वे तुरंत सतर्क हो गए और कहा कि मैं इस समय अकेले ही काम कर रहा हूँ। जनवरी 2022 से वाड़ी थाना के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक प्रदीप रायनवार एसीपी तेजले ने तांदुलकर के कार्य की सराहना की और रोल कॉल में सभी अधिकारियों के सामने फूलों का गुलदस्ता देकर सम्मानित किया, आर्थिक सहायता प्रदान की और हिंगना में एक हत्या का भी खुलासा किया। वाड़ी थाना क्षेत्र के लापता होने की शिकायतों को ढूंढ निकालने दिनेश मेजर सफल हुए। एमआईडीसी विभाग और डीसीपी मतानी ने तांदुलकर मेजर की बहुत सराहना की थी। वाड़ी थाने में 2022 में कुल 117 लापता व्यक्तियों में से 110 लापता व्यक्तियों को पूरी तरह से बरामद किया गया है। तांदुलकर कहते हैं कि यह मेरा कर्तव्य निभाया, कार्य की सराहना हुई, लोगों ने उनका अभिनंदन किया। अब 2023 के लिए भी वह पूरी तरह तैयार है। मिसिंग हो या अन्य जांच में पूरी तरह ईमानदारी से काम कर पुलिस विभाग को न्याय देने का प्रयास करेंगे, ऐसा मत एचसी दिनेश तांदुलकर ने व्यक्त किया। वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।